नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel technewsprime में। तो फ्रेंड्स, अगर आप अपने SBI के इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी या password भूल चुके हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने SBI के नेट बैंकिंग का यूज़र आईडी और password Recover या Reset कर सकते हैं, वो भी मात्र दो मिनट में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा अपने ब्राउज़र पे। इसमें आप टाइप करेंगे SBI login। अब आपके सामने जो सबसे पहली वेबसाइट ओपन होगी ऑनलाइन SBI, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद पर्सनल बैंकिंग के नीचे जो लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है वहाँ पे क्लिक करें। Then Continue to login पे जाएं। अब लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पे अपनी इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम और password टाइप करना होगा। Then ये कैप्चा कोड ऊपर टाइप करना होगा। अब आप यहाँ पे यूज़र आईडी और password दोनों भूल चुके हैं तो उसको Recover या Reset करने के लिए आपको क्लिक करना होगा फॉरगेट यूज़र नेम और फॉरगेट password पे। अगर आपको यूज़र नेम और password दोनों याद नहीं है तो आप सबसे पहले यूज़र नेम को Recover करेंगे, उसके बाद ही आप password Recover कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप फॉरगॉट यूज़र नेम पे क्लिक करेंगे, then next पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको अपना CIF number, country name, registered mobile number और कैप्चा कोड टाइप करके सबमिट करना होगा। इसके बाद आपके Mobile number पे एक OTP आएगा, वो OTP यहाँ टाइप करके कंफर्म करेंगे। कंफर्म के बाद आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम दिख जाएगा, साथ ही साथ आपके Registered Mobile number पे भी भेज दिया जाएगा। इसके बाद हम फिर से होम पेज पे जाएंगे। अब अगर आपको अपना password भी याद नहीं है तो आप फिर से forgot username and password पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे ऑलरेडी फॉरगेट password का ऑप्शन आ रहा है, then next पे क्लिक करें। इसके बाद आपको अपना user name, account number, country name, registered mobile number, date of birth और कैप्चा कोड यहाँ टाइप करना होगा। Then submit पे क्लिक करें। अब आपके Mobile number पे जो OTP आएगा वो OTP यहाँ टाइप करके कंफर्म करें। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं वेरीफाई करने के लिए। फर्स्ट, आप ATM card detail से वेरीफाई कर सकते हैं। सेकंड, प्रोफाइल password। यहाँ पे password दो तरह के होते हैं। पहला लॉगिन password जो सिर्फ लॉगिन के काम आता है, दूसरा प्रोफाइल password। अगर आपको प्रोफाइल में कुछ भी चेंजेस करने होते हैं तो उसके लिए प्रोफाइल password चाहिए होता है। तीसरे में यहाँ पे ब्रांच के थ्रू लॉगिन डिटेल्स को Reset किया जाता है। आपके पास ATM है तो ATM पे क्लिक करेंगे, then इसे सबमिट करेंगे। अब अपने कार्ड को सेलेक्ट करेंगे और कंफर्म करेंगे। अब अपने कार्ड की डिटेल्स यहाँ पे टाइप करेंगे, then captcha code type करेंगे, उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आपका वैलिडेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, पेज ऑटोमेटिकली रिफ्रेश होगा। अब आपको यहाँ पे अपनी मर्जी का जो भी password बनाना है वो यहाँ पे टाइप करेंगे। Password आपको दो बार टाइप करना होगा। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो इसके बाद आपका password Reset हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम भी पता है और password भी पता है। तो इसके बाद आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए होम पेज पे जाएंगे। अब यहाँ पे अपना यूज़र नेम, password और कैप्चा कोड टाइप करेंगे, then login पे क्लिक करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी है वो ये है कि अगर आपका Reset करने के बाद भी लॉगिन डिटेल्स यानी यूज़र नेम या password गलत बता रहा है तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, आपको ब्राउज़र का कैचे और हिस्ट्री डाटा डिलीट करना होगा, उसके बाद ही आप लॉगिन कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम यूज़र नेम, password और कैप्चा टाइप करके लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके मोबाइल पे OTP आएगा, वो OTP type करके सबमिट करेंगे। अब अगर आपका प्रोफाइल password एक्सपायर हो चुका है तो आपको यहाँ पे प्रोफाइल password चेंज करना होगा। पहले आपको यहाँ पे ओल्ड प्रोफाइल password लिखना होगा, उसके बाद न्यू प्रोफाइल password दो बार टाइप करना होगा। आपको बता दें कि password दो टाइप के होते हैं, एक लॉगिन password जिससे आपने लॉगिन किया है और दूसरा प्रोफाइल password जिसके थ्रू आप प्रोफाइल में कोई भी चेंजेस कर सकते हैं। अगर आपको अपना प्रोफाइल password याद नहीं है तो आप सिंपली फॉरगेट प्रोफाइल password पे क्लिक करके अपना password Recover कर सकते हैं। तो प्रोफाइल password चेंज करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम इंटरनेट बैंकिंग के होम पेज पे आ चुके हैं और हमारा यूज़र आईडी और password फाइनली Reset हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इजीली अपने इंटरनेट बैंकिंग के यूज़र आईडी और password को Reset कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आगे आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए राम राम।